नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप तादू याजू से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दोपहर महाराष्ट्र के शिरडी में साढ़े सात हजार करोड़ रुपए की विभिन्न विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे ने कहा, भारतीय सेना आत्मनिर्भर बनने के लिए आयात पर निर्भरता कम कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम गोवा के मारगांव में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का औपचारिक उद्घाटन करेंगे। भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारे पर प्रगति इजरायल पर हमास के हमले का कारण बना अमरीका। प्रवर्तन निदेशालय ने फेमा मामले में राजस्थान के मुख्यमंत्री के बेटे वैभव गहलोत को समन जारी किया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज महाराष्ट्र और गोवा के दौरे पर जाएंगे। वे अहमदनगर में श्री साई बाबा समाधि मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे तथा श्रद्धालुओं के लिए नए दर्शन परिसर का उद्घाटन करेंगे। नया परिसर अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है और ये प्रतीक्षालय का भी काम करेगा। दस हजार से भी अधिक लोगों की क्षमता वाले इस परिसर में अमानती समनघर, शौचालय, बुकिंग काउंटर, प्रसाद काउंटर और सूचना केंद्र बनाया गया है। प्रधानमंत्री ने अक्टूबर 2018 में इस नए परिसर की आधारशिला रखी थी। प्रधानमंत्री नीलवांडे बांध का जल पूजन भी करेंगे और बांध की नहर प्रणाली राष्ट्र को समर्पित करेंगे। वे शिरडी में एक जनसभा में भाग लेंगे और स्वास्थ्य, रेल, सड़क तथा तेल और गैस जैसे क्षेत्रों में जुड़ी लगभग सात हजार पांच सौ करोड़ रुपये मूल्य की विभिन्न विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और कुछ परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। प्रधानमंत्री नमो शेतकारी महासम्मान निधि योजना की भी शुरुआत करेंगे। इस योजना से महाराष्ट्र में प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के छियासी लाख से अधिक लाभार्थियों को फायदा होगा। इसके अंतर्गत उन्हें प्रतिवर्ष छह हजार रुपये की अतिरिक्त राशि दी जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम गोवा पहुंचेंगे, जहां वे मारगांव में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन करेंगे। वे खेलों में हिस्सा लेने वाले एथलीटों को संबोधित भी करेंगे। राष्ट्रीय खेल गोवा में पहली बार हो रहे हैं। ये खेल नौ नवंबर को संपन्न होंगे। इनमें देशभर के दस हजार से अधिक एथलीट अट्ठाईस स्थानों पर तैंतालीस स्पर्धाओं में हिस्सा लेंगे। राष्ट्रीय खेलों के उद्घाटन समारोह में उपस्थित लोगों में लगभग पांच सौ विद्यार्थी भी होंगे। अरुणाचल प्रदेश, असम और ओडिशा के खेल मंत्री भी उद्घाटन समारोह में उपस्थित रहेंगे।
चुनावों के दौरान मतदाताओं की भागीदारी बढ़ाने की दिशा में कदम उठाते हुए निर्वाचन आयोग ने जाने माने फिल्म अभिनेता राजकुमार राव को राष्ट्रीय आइकन बनाया है। इसका उद्देश्य विशेष रूप से युवा मतदाताओं में जागरूकता बढ़ाना है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों की मौजूदगी में नई दिल्ली में रंग भवन में आयोजित कार्यक्रम में राजकुमार राव तथा निर्वाचन आयोग के बीच समझौता ज्ञापन का आदान प्रदान किया गया। इस अवसर पर राजीव कुमार ने कहा कि चुनाव आयोग कल से विधानसभा चुनाव वाले राज्यों में मतदाता सूचियों को अपडेट करने का विशेष अभियान शुरू करेगा। उन्होंने कहा कि चुनाव प्रक्रिया में युवाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए शिक्षा मंत्रालय का भी सहयोग लिया जाएगा। अभिनेता राजकुमार राव ने राष्ट्रीय आइकॉन चुने जाने पर निर्वाचन आयोग को धन्यवाद दिया। उन्होंने युवा मतदाताओं से वोट देने के लिए आगे आने की अपील की। केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह ने पारंपरिक बीजों के उत्पादन में बढ़ोतरी की आवश्यकता पर बल दिया है ताकि ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाया जा सके। पारंपरिक और उन्नत बीजों के उत्पादन में सहकारिता क्षेत्र भूमिका के बारे में नई दिल्ली में राष्ट्रीय संगोष्ठी को संबोधित करते हुए श्री शाह ने सहकारिता क्षेत्र में बीजों का निर्यात बढ़ाने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि बीजों के निर्यात में भारत का हिस्सा केवल एक प्रतिशत से भी कम है। श्री शाह ने कहा कि प्रत्येक किसान प्राथमिक कृषि ऋण समितियों के माध्यम से बीजों का उत्पादन कर सकता है। उन्होंने कहा कि आज संपूर्ण विश्व मोटे अनाज के बेहतर गुणवत्तापूर्ण बीज चाहता है और भारत का रागी, बाजरा, ज्वार और कई ऐसे मोटे अनाजों पर एक अधिकार हो सकता है। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने कहा है कि भारतीय सेना आयात निर्भरता को अधिक से अधिक सीमित कर रही है ताकि आत्मनिर्भर बना जा सके। नई दिल्ली में चाणक्य डिफेंस डायलॉग पूर्वावलोकन कार्यक्रम में सेना अध्यक्ष ने कहा कि रक्षा बलों ने आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों का सामना सेना से उम्मीदों के अनुरूप किया है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि सेना ने परिवर्तन के पांच महत्वपूर्ण स्तंभों को परिभाषित किया है, जिनमें सेना का पुनर्गठन, आधुनिकीकरण, प्रौद्योगिकी, संचार प्रणाली और कामकाज को बेहतर बनाना, समन्वय और एकीकरण तथा मानव संसाधन प्रबंधन शामिल है। उन्होंने ये भी कहा कि इस मोर्चे पर अच्छी प्रगति हो रही है। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने निजी बैंकों और विदेशी बैंकों की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनियों को उत्तराधिकारी योजना की सुविधा के लिए अपने बोर्ड में प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सहित कम से कम दो पूर्णकालिक निदेशक सुनिश्चित करने के लिए कहा है। एक आधिकारिक नोट में आरबीआई ने कहा है कि पूर्णकालिक निदेशकों की संख्या बैंक के बोर्ड द्वारा संचालन के आकार, व्यावसायिक जटिलता और अन्य प्रासंगिक पहलुओं को ध्यान में रखकर तय की जाएगी। भारतीय रिजर्व बैंक ने उन बैंकों को निर्देश दिया है जो वर्तमान में इस आवश्यकता को पूरा नहीं करते।
है कि वे बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत सर्कुलर जारी होने की तिथि के चार महीने की अवधि के भीतर पूर्णकालिक निदेशकों की नियुक्ति का प्रस्ताव प्रस्तुत करें। प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम ने अमरोहा के गजरौला निवासी राम सिंह बौद्ध को इतना प्रेरित किया है कि उन्होंने रेडियो का अद्भुत संग्रहालय बना डाला। 2014 में शुरू हुआ ये संग्रहालय अब 1400 से अधिक रेडियो सेट्स का प्रभावशाली संग्रह समेटे हुए है। अमरीकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा है कि भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारे पर प्रगति इजरायल पर हमास के हमले का एक कारण हो सकता है। अमरीकी राष्ट्रपति ने कहा है कि उन्हें इस बात का यकीन है कि हमास ने इजरायल पर ये हमला दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारे की महत्वाकांक्षी योजना की घोषणा के बाद किया है। इस गलियारे से समूचा क्षेत्र रेल और सड़क मार्ग से जुड़ जाएगा। जो बाइडन वाशिंगटन में ऑस्ट्रेलिया प्रधानमंत्री एंथनी अल्बानीज के साथ संयुक्त संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। अमरीकी राष्ट्रपति ने कहा है कि उनका ये विश्लेषण अपनी समझ पर आधारित है और इसके लिए उनके पास कोई सबूत नहीं है। पिछले एक सप्ताह में श्री बाइडन ने दूसरी बार ये बात कही है कि भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारे के चलते हमास ने इजरायल पर, पर हमला किया है। प्रवर्तन निदेशालय ने राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को विदेशी मुद्रा प्रबंधन कानून फेमा के उल्लंघन से संबंधित एक मामले में पूछताछ के लिए तलब किया है। वैभव गहलोत से कहा गया है कि वे कल प्रवर्तन निदेशालय के जयपुर या नई दिल्ली के कार्यालय में हाजिर हों। निदेशालय की ओर से हाल ही में होटल समूह Triton hotels and resorts private limited और समूह के निदेशकों और संचालकों के खिलाफ हाल ही में मारे गए छापों के सिलसिले में वैभव गहलोत को समन भेजे गए हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने प्रश्नपत्र लीक मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच के सिलसिले में राजस्थान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के सीकर और जयपुर के ठिकानों पर भी छापे मारे हैं। डोटासरा राज्य सरकार के पूर्व स्कूल शिक्षा मंत्री हैं। सरकारी सूत्रों ने बताया है कि महुआ विधानसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार ओम प्रकाश हुडला तथा कुछ अन्य लोगों के ठिकानों पर भी जांच की जा रही है। इससे पहले प्रवर्तन निदेशालय ने लोक सेवा आयोग के सदस्य बाबूलाल कटारा और कथित दलाल अनिल कुमार मीणा को शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के प्रश्न पत्र लीक होने के मामले में गिरफ्तार किया था। इजरायल ने भारत से अनुरोध किया है कि फलस्तीनी आतंकवादी गुट हमास पर प्रतिबंध लगाए और उसे आतंकवादी संगठन घोषित करे। नई दिल्ली में संवाददाताओं से बातचीत में इजरायल के राजदूत नाओर गिलोन ने कहा है कि उनके देश ने भारतीय अधिकारियों से अनुरोध किया है कि सात अक्टूबर को इजरायल पर हुए क्रूर हमले के बाद हमास को आतंकवादी संगठन घोषित किया जाए।
उन्होंने कहा है कि अब समय आ गया है कि भारत अन्य देशों की तर्ज पर हमास को आतंकवादी संगठन घोषित करे। उन्होंने हमास के खिलाफ आतंकरोधी अभियानों में इजरायल को शत प्रतिशत समर्थन देने के लिए भारत को धन्यवाद दिया। इजरायली राजदूत ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुनिया के उन नेताओं में शामिल हैं जिन्होंने सबसे भारत इजरायल पर हुए आतंकी हमले की निंदा की। उन्होंने कहा कि भारत विश्व में नैतिक मूल्यों की महत्वपूर्ण और प्रखर आवाज है और इजरायल के साथ है। इजरायल और हमास के बीच मौजूदा संघर्ष सात अक्टूबर को गाजा से हमास आतंकवादियों द्वारा इजरायल पर हुए हमले के बाद शुरू हुआ। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।